आप सबको आपके मताबिक टाक्स शोप में वेलकम कहते हैं। जो किसी भी तारफ की मताज नहीं। तीन दफ़ा रुकन कोमी संबली मुंतखिब हुई। इन्होंने हर वो मामला जो मसी कम्यूनिटी के साथ जियाती का था, इतैसाल का था, जुल्मों जबर का था। इन्होंने सक्ती से आवाज उठाई। उनके बाद हमारे साथ नईम हैं, थोड़ा सा हम मौका से फाइदा उठाते हुए, घजश्टा हफते मानुवर जफर साथ की एलिया का इंतकाल हो गया, जिसमें हाई कमिशनर ने इजहार एफसोस किया, हम सब भी आज फर्दन उनके साथ इस गम की गड़ी में शामल हैं, दौागों हैं उनके लिए, और मैं यहां पे खास वज़ाहत करूँ, एक तो नौास सलामत साथ से, कि घजश्टा जो है, हमारा प्रोग्रेम था कि सियासी पार्टियां क्यों गहर फॉल हैं, जिसमें हमने बैस भी की, हमारे साथ आसिया नारसर सहबा भी थी, लेकिन कुछ टेकनिकल फाल्ट की वज़ा से टेली कास्ट ना हो सका, लेकिन आज हम उसी को दबारा बात करेंगे, नौास साथ एक तो बात ये हुई थी, कुछ लोगों ने हमें ये कहा कि बहुत सारी पार्टिज ने अपने जो विज़न हैं, वो वाज़ा नहीं किये, तो वो ऐसे लगता है, जैसे वो सोशल मेडिया तक हैं, चूंके सियासी जमाते जो हैं, वो चलती हैं अपने कारकुन और काइद की वज़ा से, यहां जो मैं देखता हूं, क्योंके प्रोफेसर स्लामत अफ्तर साहब एक जानबाद एक वतन के, या मसी कम्यूटी के एक सपाही थे, जिनोंने बरपूर सियासत को चलाया, औ और जब उनकी से इतने अजासत ना दी, तब ये पार्टी आइसा इसा गहर फाल हुई, आप कहां तक इस बास से इतफार करते हैं, आप अपनी पार्टी का विजन, और क्या आप इसे इतफार करते हैं, क्या आप इसे इतफार करते हैं, क्या पार्टीयां वाक्या ही गहर फ पर्टी के बारे में पॉंट अफ्यू जो मेरा है आपके स्वाल पे उसको वाजा करने का और इसके साथ साथ जो है आसिया बाजीम वर सब बैटी है सिस्टर आसिया उनको भी मेरी जरब से सलाम और नाइम वाइस सब को और आज ये चले मुझे मुझे मिला है तो हैपी नीयर सबसे पैदे आपका स्वाल है मैं शुरू इस बासे करूँ है कि आएम थैंक्फू तो मैं चेर्मन प्रफेसर स्लामत साथ और को चेर्मन सर्वर बटी साथ के उन्होंने मुझे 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 इजाज़त दी कि मैं इस प्रोग्रम में आकर अपनी पार्टी का पॉंट और यहां को वाज़ कर सकूँ तो सब्सक्राइब पिछले प्रोग्रम में आपने भी इस वाल कियो तो सम्सर्पी मैं इस स्वाल को जो है इसको कहूंगा कि हर चीज के जो होते हैं ना दो हैं तो इसका जो एक उस दिन मैंने आपके जो मेरे पुछे शुरुका थे दोस्ताहें उन्होंने काफी स्वाइब उसकी जो वजवाद बताएं लेकिन मेरे काल से जो इसकी एक बड़ी वैलेड स्ट्रॉंग जो वज़ा है कि पार्टी अगया फालतू है उस पर वो उस पॉंट पर वो नहीं आए जो उनका जो पहला पॉंट प्यू था चले उन्होंने जिससे मैं अगर कोई हो और बंदा मुझसे अच्छा काम कर भी रहा हो तो भी आर्टी आर्टी जो एक ये जो चीज़ें जम आपको बता रहा हूं संट्री मैं एक स्केज से गुजरा हूँ पार्टी को बनाने और उसको एलेक्शन कमिशन में रिजिस्टर कराने मैं इस सारी फेज से पुद गुजरा हूँ और वरकर के साथ कम्म्यूनिकेशन उनके साथ राफ्ता तो यह जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूं यह जो यह सुनी सनाई बाती है यह प्रैक्टिकल एक्स्पिरियंस तो जब आप पर्टी बनाते हैं तो आपको बहुत से लोग शुरू में जो करें विया हूँ और पार्टियों में आते हैं उनके कुछ कमका मकसद होता है कजो अपनी सिरह सियासी प्रमोशन के लिए आते हैं औरजरब और कुछ आते हैं जनाब थोड़ा आर्चा जनाब फालनाइं shortcuts यह बेनिवेट्स लेने के लिए ज कुछ आते हैं जनाब अपने के लिए और जब उनका मकसद पूरा हो जाता है तो अश्टा आइस्टा वो जो पीछे हाट जाते हैं और उसके बाद यह वो लोग हैं जिनको मैं हमेशे करता हूं कि चड़ते पंजाबी में भी आम कहते हैं कि चड़ते सूरज नुस्राम करते हैं कि जब यह फिर देखते हैं बन रही है नहीं और उसमें जणाब देखते हैं उसमें चले जाती है उनकी तरफ चले जाते हैं पिर उनको इस्तमाल करते हैं किसी भी अपने जाती मकसद के लिए और फिर उसके बाद उनको छोड़ देते हैं तो एक सर लाइक of sincere जो workers हैं धिस इस वान वेरी valid reason कि जो पार् इसके बाद दूसरा पॉइंट जो था, जो एक है कि पाकिस्तान में कुछ ताक्तें, ठीक है दी, वो ताक्तें भी ऐसी हैं, जो चाहते ही नहीं कि कोई Christian political party बने, कोई right-wing की party बने, कोई कोई को डार है कि यह कहीं मसी ही जो है, यह एक platform पे थाद होके हैं, मारे लिए problems create ना करे हैं, इसके जो फूफते हैं, यह हो सकता है, इसको आप सियासी party, मजभी सियासी party भी कह सकती हैं, कि जो यह चाहती ही नहीं है, कि कोई होर मसीही political party आए, और जिनाब वो यहां आके अपने हभू की बात करें, यह इस तरह शोर सराबक करें, तो यह सर कुछ ऐसी ताक्ते भी ह आसर की तरफ चलते हैं, आप यह बताएं, रुफिय गिल साब, जो एक कोईटा के सुबा बलोचिस्तान के, बलके पंजाब में भी उनकी बड़ी चनाव के एक बड़े सियासतान थे, जिन्होंने अलेक्शन में भी हिस्सालिया, जुदागाना में, अलेक्शन में पसूसी ह पिर मैं यहां यह भी कहूंगा कि बशीर मसी जब मुंतखीब हुए, उनका एक बड़ा रोल था, जिससे इंकार नहीं किया जा सकता इस बास से, आपने जो है, एक मजबी जमात, हमारी कम्यूनिटी अक्सर कहती है कि मजबी जमातों ने हमें बहुत नक्सान पुंचाया, आ और किस हादता का आप अपना मोग को बियान करने में अजाब थी, जी मुतरमा आशिया, जी बहुत शुक्रिया सब आपका, जवेद साब का, और न्यूकासल क्रिश्चन जो नेक्टवर्क है, उसका, उन्होंने ये इनिशेटिव किया है, और मैं समझती बहुत अच्छी ब ये आपका बरवक्त अग्दाम है, क्योंकि बहुत जरूरी था कि आप प्रिंट मीडिया में तो आप लिखते ही हैं, हम समझते हैं कि आप हमारे लिए एक फखर हैं, जिस तरह से आप जो है नॉन पार्शल तरीके से गर जानबदार होकर हमेशा लिए हैं और आप जो है चोटे भाई इनको कहती ही नवास स्लामत साब मौजूद है, नए इनवाय साब यहां पर मौजूद हैं, उन सब को भी मेरे तरव से सलाम, यह मसी यसी में आप साथ इसलाम ती और दूसरा आपको मेरे तरव से मेरे साल भी मुंबारिक बाद हो, अपने प्रोग्रम और आज का एजेंडा जो है, उसके तरव आते हुए मैं अपने भाई नवास स्लामत साब की बाते भी सुन रेती पैस को मैं यह बताना चाहूंँ कि मेरे वालत साब रफीर दिल साब, खुदा उनका शुकर है कि खुदा और उनको और जड़ा लंबी उमर दे मेरे दूए हर बच्च को लेकर और अपने बज़र्गों के उस तरभियत और वो जो विजिन हमें भी उसको हम लेकर आगे चल रहे हैं, यहां यह भी बताना चाहूंगी कि मेरे वालत साब में तक पांच जो जुदा गाना अलेक्शन अनमें हिस्सा लिया, सुबाई सेम्ली के, और कॉम्ट कासत मे हमारा बड़ा करदारा है, चार्ज अलेक्शन अप मेरे हो गए हैं, तो मैं यहां पर यही कहना चाहूंगी कि मेरे मुवाली साब आपको पता है कि जादा तर जब आजाद हैसियत ते लेक्शन ते रहें और पीपल्स पार्टी से भी मुन्सलिक रहें, लेकिन जादा तर ज कि जब अगर हम समझते हैं, हमारा मेरे एक विजन है, बलकि हम सब का है, हमारा मकसद क्या है, हमारा मकसद यह है कि हम कौमी धारे में शामिल है, हमारा मकसद यह हमारी शिनाफ बहर से पाकितान है, हमें मजब के लेवल पर या मजब के नाम पर हमारे साथ तफवीक क्या हमार गड़े बंदी यहां कहले कि हमें माश्रे से बाहिर ही होना चाहिए। देकि मेरा कोजिए है। मैं इस्तराकियत जहमूर्य पर इसको इंक्लूसिफ डिमॉक्रिसी कहती है। और कोई भी मुझ उसको तरक्षी नहीं कर सकता है जब वो अपने माश्रे के या अपने जो रियासत में बसने वाले हर एक तबके के फर्द की तरक्षी उसकी अज़ादी ख्याल उसकी मजभी अज़ादी को एंशूर ना करे। तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम जो में स्ट्रीम स्यासी जमाते हैं उसका हिसाब है। इसी नज़रिये को लेते हुए हम जिमित अलमा इसल और मैं समयादी कि जमित अलमा इसलाम ने जो प्लेटफॉर्म मुझे मुहाया किया और जो पॉन्फिडेंस और जो आप कह सकते हैं कि एंकरिजमेंट जो है उन्होंने मुझे दी शाहिदी को जो मेंस्ट्रीम स्यासी जमाते उन्होंने भी अपने मेमरान को ने दीव हो जिस होगी कि अगर हम पाकिस्तान को देखें पाकिस्तान में हमें य sociaux अक्लिए हैं अग्लिए का यह मतर नहीं है कि हम अपने आपको यहां पर जो है वो पॉर्णर कर लें या हमने अपने आपको अलग कर लें, हमें जरूरत है कि हम मेंस्ट्रीम का ही हिस्सा बने और हम वहां पर बावर कराएं कि हम में किसी भी जो मिजॉर्टी के लोग हैं, उनसे कम सिलाइते नहीं हैं, या हम किसी भी तरीके से उनसे कम हुबलवतन नहीं हैं, तो फिर क्यों हम अ अगर अपने हकुट है तो तनहा रहकर यहाइसलेशन में नहीं कर सकते हैं, हमें पिर भी जो में स्ट्रीम पार्टी जाएं, उनकी तरफ ही देखना पड़ेगा। मिसाल के तोर पर आप ले लें जब अठारी तर्मीन हुई या उससे पहले 2010 में, 2002 से जो है मैं इस बात तो उठा रही थी कि हमें 5% कोटा दिया जाए, हमारी सीटों में अजाफा किया जाए, हमें सैनेट में नमाइंदी दी जाए, देखें, लॉबिंग करना, मैं सबसे बड़ा या मुश्किल चैलिंजिंग अमल जो है सियास्ती पार्लिमानी जिन्दगी में यही होता है, कि आप दूसी जमातों को काइल करें, लॉजिक के साथ, दलील के साथ करें, जिस्टिफाइड करें खुड को, और कहीं जाकर, दोहजार दस में, अठावी तन्वी में हमें सैनेट में नमाइंदी मिली, हमें 5% कोटा मिला, और हमारी जो सीटों में अजाफ़े कामल है, यगिनान वो बहुत तवील जद्वज़एद हैं, और किसी भी वक्त वो भी हमें यगिनान बात करते रहने से वो भी मिल सकता है, तो जब यह सब चीजें हम अकेले नहीं हासिल कर सकते थे, जब तक हमें हमारी जो जमात है, जो मेंस्ट्रीम पार्टी है, उनका हमें के सपोर्ट हासिल में हो. दूसी बात यहाँ पर आप दूसी तरफ देखे कि नवाज भाई ने जो कुछ बाते बताएं कि यहाँ पर हमारी जो, यहाँ पर मैं यही वाज़ा कर दूँ कि आपने और नमाज भाई ने भी वाज़न की कि हम यहाँ पर जो स्यासी जमातें मसीही स्यासी जमातों को डिसक्स करें कि वो क्यों फाल नहीं हो सकी. तो मैं समझ मुझ कयोções वहीं है। कि मस्जी सिासी जमार्त कभी पाकिसान उन्हीं तो कभी में ये या उनके साथ अलाइन्स करना पड़ते हैं, या उनमें मर्च होना पड़ते हैं, तो फिर कहीं जाकर वो सर्वाइफ कर सकते हैं, पुलिटिकली भी और अपने लोगों को तहाफूस देने लेगे। तो मैं समझती हूं के हमें बहसे हैं, पाकिस्तान क्यूंके मैं समझती हैं जर्पाकिठान होनी चाहिए. इसके तुर्फ महात के तौर पर नहीं होना चाहिए. लगिन नवाज भाय ने जो बात हीं धितन Nh thinking क्यूंती हैं. कोई ऐसी कुशत है, जो रुकावट बनेँ आपको फाल करने में यहां पर यह भी समयभी कि जो हमारी मसिही सियासी जमातें हैं उनकी था है संकार नहीं कर गट्यूंदा 例खना कर जा लेकि आधिकर आपने छाहिए वह जो हमारी जो सियासी जमाते हैं उन में खुद भी जवमूरी रवयय नहीं है वो खुद भी शायद उन में बहुत सारे जो है कंजोरिया है या बहुत सारी पेचीगिया है जिसकी वह klass है यहां फाल नही हो सकती है तो ज़रूरत है हमें मताथ बज़ाएस विद्ह के कोई मथभी मेरे निखाल में कि कोई ऐसी मथभी कोवत रहा मथभी जमात आइ जो नहीं चाहती के मसीही पार्टि जो है वो फाल हो, मेरे खाल में ये हमारी आपस की ही मसले हैं जिने हमें आपस में ही सेटल करने की सेटल करने की सब्सक्राइब तो मैं खाल की कि हम पहले अपकुद अपना घर तरूस करें और फिर हम दूसरों पर जाएं तो मेरा निशाल की कोई ऐसी कुवत है जो चाहती होगी के मसले जो है यह होगा कि मसी प्रेट्वाम पर लेकिन मसी जमात कीसी को फाल होने में कोई रिकावट मेरा निशाल कोई आगे बात बढ़ाता हूँ एक जो आसिया नासर सहबा की बातों से यह तासर मिला है कि उन्हें विलकुल कहीं कमी मसूश नहीं हुई कि वो किसी दूसरी मुस्लिम जमात में हैं या मजभी जमात में हैं और चूँके लोग जो है नौाद बाई लोग इस वकत ये भी बरपूर मतालबा करते हैं कि हमें नहीं चाहिए अलेक्शन लेकिन जब हम आसिया नासर के तमाम प्रासिस को यह इस तरह देखते हैं तो उनके मताबिक तो उन्हें कोई फरक नहीं पड़ा लेकिन जो हमारे नमाइंदे हैं जो इस वकत हकूंती काफी अर्शा से दूसरे नमाइंदे कुछ नहीं कर पाए और यह जो एक सियासी अमल है यह कांटीनियू होता है यह नजरिया जरूरत के मताबिक सियासी जमाते नहीं होती हैं तो प्लीज आप क्या कहते हैं इसके बारे में कि अगर आप पाकिस्तान बनने के बार तारीख देखे तो पाकिस्तान में आपको पता है कि कुछ ताक्ते ही ऐसी हैं तो सियासी जमाते बनाती भी है और सियासी जमाते तोड़ती भी है तो यह तो कोई डकी चुपी बात नहीं है के चुछ ताक्ते हैं जो पार्टीय बनाती भी है और चुपाती भी है और अगर यह जो मैंने बात कई तो मैं ने जैसे पहले भी कहा कि ये बाते मैं अपने प्र właści कल आएक्सपीरियंस चिए हे उह जह किता लांच क्यों मसला मसायल जैसे रिम्शा का हो और बदामी बार का हो लहूर का सबसे पहली आवाज मैं आपको कहूंगा कि जी आज इंटरनेट का दोरा आप गूगल करेंगे और पाकिस्तन क्रिस्टन लीग तो आपको सब कुछ आजएगा कि पहली आवाज वह हमने उटाई लेकिन दूसरी पर वापस पॉस्ट पॉइंट पर आते कि जैसे आसे पाजी ने का कि जी कुछ मजबी जमाते ऐसे नहीं करती पाकिस्तान की सारी जमाते उनका एक जंड़ के तहत उन्होंने जिनाब मिनॉर्टि विंक्स बनाए हूए हैं और यह एक साज़श है के जी यह ताके यह जो है के मसीहि एक कठे ना हो जब हमारा मकसीत यह एक छोटा सा मैनौर्टि विंक्स बना कर हमें वो लोग मिल जाते हैं यह वैसे ही हमें वो लोग पुछ ऐसे मिल जाते हैं जो एसे नम्रक Member to us in the पूरा हो जाता है इनी चीजों से तो सर ये एक साज़िश के तहत जो है पुलिटिकल पार्टिस ने मिनोर्टी विंग्स बनाए हुए हैं ताकि मसी जो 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 एक प्लेटफॉर्म पे ना आ सके मैं इस पॉइंट पे बिलकुल अपने पड़ा हूं कि इसके पीछे कुछ जो दागाना इंतखाबात के बाद आएं फिर कुछ और भी बनी हैं आपका पॉइंट रहना है उस दिन आपके पिछले प्रोग्रम में भी स्वाल हुआ एक भाई तो ने कहा कि हम सब का विजन एक है बहुत सी पुलिटिकल पार्टी हैं हम सब का विजन एक है मैं आप है कि जब उनको इन में से कुछ वो लोग हैं जो कर चुके हुई है ठीक है पार्लिमेंट में रह चुक्के हुए हैं और कुछ वो कि जो इस दोड में लगे रहे हैं, जिनका मैं देखे, कि मैं यह जानता हूँ कि वहाथ में पैसे, नोटों की बोरियां लेकर बैठे हुए थे, कि हमें किसी पार्टी से टिकट मिले हैं और हम चले जाएं। लेकिन और पाकिस्तान प्रिस्टन लीग वहाई जमाती जिसने सबसे पहले यह नारा लगाया कि जी हम सेलेक्शन नहीं एलेक्शन चाहते हैं रिजर्ट सील्स पर और आज यह मैं आपको ताहूं कि इस वजह से हैं जो हमारा जो है इनका और विजन थोड़ा सा हमारा सेपरेट रहा है लेकिन आज फॉर्चुनिटली खुदा की तरफ से यह हमा आजिया गया हमें भी एक मकस्द कि लिए इसके बाद हमारे दर्वाज़े बंद हो चुकी है और अब वह सारे मैं आपको हल्पन कहा हूं कि उनसे मेरी टेलिफॉन बात हुई और ऊनने का कि जी हम यह हमारा नारा नहीं हम का नारा लगाती है एक सेलेक्शन नहीं हमें आपन है लेकिन उसके लावा भी मारी में ऐसे बहुत से जहीं लोग बैटने हैं जिनके जो सारे भी उकटे बैटे तो डबल वोट के लावा भी कोई नों कोई एक और रास्ता निकल सकता है जिससे हम जो है अपनी अपने वोट से अपने नमाइंदों को पारलिमंट में भी सकती है दूसरी बत आसे बादी ने कही कि पारलिमंट में अगर जैसे आप एलेक्शन लटके पहले जो लोग गये हैं सेलेक्शन के जरीए के हैं या एलेक्शन लटके भी जाते तो उनको पार्टियों के साथ इतहाद करना परना था उसमें और इस तरह बिलकुल जाके रिजर्व स हैं बेशक वो एक, दो, तीन, चार भी होते तो आई बिलीव यह मेरी सोच है कि थोड़ी सी जो है उनकी वैल्यू जादा होनी थी और जो है रिजर्व सीप साइंट को पता आपको कई बार तो जो है आई आफ सीन के अपनी पार्टी के जब यह लोग बिल पेश करते हैं और उसके बाद उसमें इनकी मुखालफत होती है और बातें जो है वो सिर्फ बिलनों तक ही रह चुकी है तो आई बिलीव कि जब हमारी कम्यूनिटी से जो लोग जो है वो अपने लोगों के वोट लेकर पार्लिमन में जाएंगे बेशक को एक हो बेशक को दो हो तो उनकी जो ह ज्यादा सुनाई ही हो सकती है जो मैं कह सकता हूँ कि वो थोड़ी सी मुफ्तलिफ है चूँकि आप उनकी मेंबर हैं जमाय असलामियां से भी कुछ क्रिस्चन लोग उनके मेंबर हैं तो आपने कोई ऐसी कोशिश की थी कि इस तरह के जो मन्फी सोच है या बाद उकाद वो इतजाज करते हैं कि हम यह नह अगराने मौजुत हैं लेकिन यह भी जरूरी है क्योंकि आप अप अपर यह लग से भी प्रोग्रम करें कि इस पर कर सकते हैं लेकिन मुझे यह जरूरी ले जो बाते करने हैं पहले तो यह जो जो है अकलिटी विंग के बिलकुल खिलाफ हुम यह उनका जबातों में ही अक हमारी community के लोग जो है उन्हों ने जाक तो वहां पर काफी दफ़ा कहा कि जी अक्लियत का विंग बनाएं करें तो हमारी जमात ने जब भी कहा तो बलके हमारी जमात ने यह कहा कि जमित अलमा इसलाम जो है वो मसावात पर यकीन रखी हो और जमात में मजभी लेवल पर कोई त इसको अतनी ही एहमियत जाती है जो किसी के मुसलिम या किसी हिंदू या सिख मेंबर को दी जाए दूसी बात मैं यह कहना चाहूंगी कि बिल्कुल नहीं होने चाहिए माइनॉर्टी बिंग्स दूसी बात कि मैं चाहूंगी कि आखे अगर कोई कूटे तो तो अम क्यों का आ कि अग्सेट करते हैं कि कुछ करने जा रहा है दूसरी बात मैं यहां से नवास भाई से यह कूना चाहूंगी कि जब हमारे नमाइन दे जो है वज़गाना हैसे अलेक्शन लड़के आते ते मुझे उस दौर की और 2002 से लेकर ऑन वर जो है उसकी कारकरदी में मवादना करके कि लिए-दे निवेर के बीड़ प्रोट से सबसे बड़ा काईड़ा थो हुआ यहां मेरे भी खाईशा है कि मैं वोट की ताकत से जो हाई पारलमें ने जाहूं लेकिन थे हमारे लोग सारे सिस्टित हैं हमारे लोग वोट देती हैं स्यासिक्हांटों को यस से आप अन्कार निक्र नहीं कर सकते कि हमारी स्यासिक्वाइबंगों में हमारे लोग निया, हर सिस्टम के मैरिट और डी मैरिट होते हैं, जब यकिन Ab outlines हो इसमें बहुत आज जो मुसल्मान नमाइन्दे हैं, उनको जरूरत है, चाहे वोट जरूरत है, लेकिन वो आपके, जो मसीही लोग है, उनके पास जाते हैं, उनके मसाइल सुनते हैं, उनके काम भी करते हैं। इसरी बात मैं यही कहना चाहूंगी कि जो आप कहते हैं कि 10, 15, 20,000 या लाख रोट लेका जाए उसकी ज्यादा इज़त होगी, तो मुझे पहले बता दे कि पहले दोर में जो हमारे नमाइन्दे तो उनकी कितनी को रिस्पेक्ट है, कितनी को उनकी ती जो आज नहीं है, हम अक कुल को सेप्रीक्रिक्वेश ससनलाजद हुगाए, जो कौनसेप्ट को प्रवnnॉट करने के लिए, तो उन जो नमायंदगान से हमारे गुझजशता कि अबिभी विवस रहें उन्हों अपनी स्यासी जमादें भी बनाएं उनकी उन स्यासी जमादें का वाओं सारी स्यासी जमातें उनकी असेमली से जाने के बाद ही तहली होगी खतम होगी उनका कोई वजूद नहीं रहा तो मैं समझ यू देखिए स्यासी जमात तो वो होती है कि वो शक्सियात के गिर्णा गुमें चले वो छोड़े पाकस्तान में शायद कल्चर ही इस तरह से है कि स्यासी जमाते शक्सियात के लिगे गुमें लेकिन असल में मैं समझती हूं कि जो नजरिया है वो उसकी एहमियत होनी चाहिए अगर कुछ शक्सियत जमात में है या नहीं है लेकिन नजरिया जो है वो काहिम रहना चाहिए और उस नजरिये को ही लोगों को फॉलो करना चाहिए तो तो मैं नवासाल साब आपको नहीं कहरी यह आपकी में बहुत उजद करती हूँ प्रफेसर साब की क्योंकि आप प्रफेसर साब ने इस कौम को एक नजरिया दिया उनकी एक बड़ी तवील जदो जहते हैं लेकिन आपके लावा जो बहुत सारी दीगर सियासी जमाते हैं आप मुझे बताया उनका क्या विजन है आपने खुद बताया कि लोग अपने परसनल इंटरस्ट के लिए लोग शाहिद बहुत दफा जो हैं अपने माली फवाइद के लिए लोग बस सिरफ अपनी वन शो वन मैं शो है ज्यादार पार्टी में तो आप यही देखेंगी तो यह आप अगरा कि देखेंगी हर रोज एक मुझे कार के उको याता है किसी का पार्टी का को प्रेजिजेंट टैको जनल सैक्री है और उन पार्टी का कभी तुना भी नहीं होता आपनी तो मैं समझ यू कि देखें हमें इस तरह सभी अपने लोगों की तरबियत करने की जोता है और यह जो स्यासी जमाते हमारी मसीही यह असल में हमारी स्यासी तरबियत गाहें साबित हो सकती है यहां से हमारी जो इमर्जिंग लीडर्शिप है एक तो एक्जिस्टिंग लीडर्शिप है लेकिन हम अपनी अमर्जिंग और जो फ्यूचर लीडर्शिप है जो इमर्जिं गाह होनी चाहिए जो कि स्यासी कोर पर हमारे लोगों को पुख्तगी दें, जहनी नश्रोनमा हो, एक स्यासी सोच अबर कर सामने आए, और वो ही स्यासी सोच और आपकी जो दर्सगाहें हैं, वो जो मेंस्ट्रीम पार्टी हैं, उनको सप्लाइ करें, ताके वो जो आपने का न मैंने यही कहा कि अब जो दोर आ रहा है, वो सर्मायादारों का दोर आ रहा है, जिसके पास पैसे हैं, वो ही पार्टी टिकिट्स ले सकेगा, लेकिन यही हाल जुदा गाना एलेक्शन में भी है, क्या किसी जो आज गरीब या मिडिल क्लास बनना हो, या मेरे जैसा मिडिल क होते हैं, आप यह देखें कि जो हम इस दोर में बाते हैं, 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 जो हम सब एक प्लेटफॉर्म पर खड़े हुए थे, उसके पीचे सब एक ही राज है कि हमारा तालुक मुख्री जमातों से था, लेकिन हमारा विजन, हमारा ग्रोल एक था, चाहे वो हिंदू थे, चाहे वो PMLN से थे, चाहे वो पीपल्स पार्टी से थे, वो काफ लीक से थे, वो जिस जमात से थे, हम सब एक जगा फेकटे हुए थे, असल में जरुवत है हमें आपस में इतहाद करने की, लेकि हमारा तालुक किसी जमात से हो, हमने अपनी पार्टी में लॉबिंग की, मैंने अपनी जमात में लॉबिंग की, नून वालों ने अपनी जमात में की, काफ लो ने, हाला सबसे ज़्यादा जो मुखालपत में आती रही है, वो नून की तरफ से आती मेरा नाम है, जो पिछले दौर में जनों एक लेजिसलेशन की, पर्टिकुलरली जिसमें से आठ विल माइनॉर्टी के लिए तो आप मुझे बात आप करें, तो आप जो पहले हमारे elected no-minded क्या बताएं, उनोंने लेजिसलेशन में कि क्या रोल अदाती है, यह सब चीजे देखे, आपको performance कार करगी मैं समझती हुँ, it's not matter of selection or it's matter of election, it's matter of your commitment, it's matter of your passion आपका कितना passion है, आपके नजरिये आपका नजरिया क्या है और आप उसमें जरिये की कितनी जो है value करते हैं और वो जो vote को इजद दो की बात करते हैं तो आपका जो voter है आप उसको कितनी इजद देते हैं, बहुत सारे elected no-minded है, majority के Muslim हमारे साथ, जो कभी election जिसके अपने हलकों में ही नहीं किये हैं, तो उस selection का या उसका क्या फाइदा? मौतरमा आप से मैं ये पूछना चाहरा हूँ अभी देखें, selection का आप आपने काम किया आपको जो है वो लोग तसलीम भी करते हैं अगर दूसरी तरफ हम जाएं, मेरा एक कहने का मतलब ये है कि जो selection का तरीका कार है, selection का तरीका कार है, उसमें किसी investigation, नजर नहीं आती कि कोई खास किसी जगा से लिया जाए, कि वो वाकिया ही ये जो है, अखीकत में मसीयों का नमाइंदा है या कर सकता है, उसके बाद हम कई ऐसे मामलात देखते हैं जो मैं पहले भी जिकर कर चुका हूँ कि हमारे बड़े बेबस नजर आए, जैसे हमारा college जो है पिशावर का Edward College था, फिर FC जो college में भी ऐसा हुआ, फिर UCH hospital में, बहुत सारे मामलात में उनका जो role है वो ठीक नहीं रहा, अच्छा नहीं रहा, वज़ा से लोग जो हैं, वो selection का ही नारा इसलिए लगा, कह रहे हैं कि selection नहीं हमें चाहिए, हमें election चाहिए, क्योंकि election भी हम देख चुके उसमें कितना बड़ा हलका था जैसाब मैं वही बात, थोड़ी सी बात, वो यही बात मैंने आपको commitment और की कि जिन्होंने कुछ नहीं करना, उन्होंने election से लड़के आके भी कुछ नहीं करना, मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि हमें यह बड़े बेबस नजर आते हैं, जो दूसरे नमाइंदे हैं, बहुत बेबस, उनका कोई रोल अदा नहीं हो सकता, यह कहते हैं कि सिर्फले में वो इमरान खान से मिलना चाह रहे थे, एड़वर्ड कालेज के सिर्फले में, उनकी मुलाकात नहीं हो सकी, फिर उनका रोल, कोई पाजिटिव रोल अदा नहीं हो, बहुत सारे मामलात ऐसे हैं, नहीं हुए, इसलिए यह कहते हैं, यह आप भी, मैंने यह सुना था, कि आपने दोरे वोट के लिए भी लॉबिंग करने की कोशिश की, हम जी बिल्कुल सेमसम, मेरा आज भी मुतालबा दोरे वोट का है, मैं यही कहते हूँ कि हम जुदागाना की तरफ पीछे ना जाए, बलकि हम एक कदब आगे जाएं, और जैसे सेमसम भाई निकाना, मैं बिल्कुल इस राये के हक में हूँ, कि हमारी जो स्यासी सोच और फिकर है, हमारी जो स्यासी शक्सियात हैं, उनको मिल बैटने की ज़रोते हैं, अब हम कोई बहतर नजाम जये, मुल्क में कोई एहम फैसला होने जा रहा है, तो जो आपका मुल्क का हुक्मरान है, वो हर एक तबकाए फिकर दिया, जितने भी सेग्मेंट्स और ससाइटी है, उनसे मशावरत करे और जब मसीयों की बारी आती है, तो हमारे सारे बिशफ साइबान को बला लिया जाता है, बिशफ साइबान जो है, उन्होंने भी कभी महसूस नहीं किया, कि आप उनकों के कि नहीं, हम सही लोग नहीं, मतलब हमारा तालुक सियासत से नहीं है, हमारी स्यासी सोच या स्यासी शक्सिया उन से जाके रास्ता करें. वो भी कुछ आते हैं और ह्कूमत की हाम में हमेशा देखे हैं, मिलाके आजाते हैं, चाहि हो एडवर्ड कालेज का मसला हो, तो जरूरी है इस वक्त हमारी लम्हाय फिक्रिया है कि स्यासी सोच रखने वाले लोगों को अकठा बैठना पड़ेगा हमारी स्यासी जो मजहीरी स्यासी जमाते हैं उनको और जो मेरी तरह मुटिव जो स्यासी जमातों में कर नमाइनगी करते हैं हमें अकठा होना पड़ेगा और कि क्यों हमारी जो इस पर सियासी क्यादत है उसको नजर अंदास किया जाता है क्योंकि कोई अगर हमने अपने हकूप की बात करनी है कोई सियासी मसाइल है तो उनका हल सियासी ही होगा मजभी क्यादत उनका हल नहीं हो सकती है इसके लिए जरूरी है कि हमारी जो एक स्यासी सोच रखने वाला तबका है वो आगे आए उनको मिल बैठना पड़े का चाहे हमारे आपस में नजरियाती की सोथ इखिलाफातों लेकिन जब तक हम अकटे नहीं बैठेंगे मैं नहीं समझती कि हमारी स्यासी सोच या हमारी स्या कि थी तो एक बात तो देखे अगर आप दोरे वोट की स्ट्रगल कर रही है तो इट मींज आटमेटिकली के यू आरा आस्किंग फॉर एलेक्शन एस वेल ठीक है थी कि आप इलेक्शन की भी डिमांड कर रही है तो क्यूंके एलेक्शन होगा तो दोरे वोट उसका मतलब ही यह एक वज़ा है जिसकी वज़ा से हमारी कम्यूटी में जो नौजवान नसल है या जो सियासी कुछ जैनियत भी रखते हैं यार इन एक्टिव नहीं है क्योंको नजर आ रहा है कि यार एंड में जो है उनका प्लिटिकल क्रिस्टिन प्लिटिकल पार्टिस में उतना इंट एक दिन हो सकता है वो आपकी सीडी आप टॉप तक चले जाए और आपको अपनी सीट में हो जाए तो एक वज़ा यह बड़ी स्ट्रॉंग वज़ा है बड़ी के जिसकी वह से समझ ले आज कल लोग इंट्रस्ट ही नहीं लेती क्रिस्टिन प्लिटिकल पार्टिसमें लेकि कि कौन से जो नमाइंदे हैं जिनकी आज वक्त चेंज हो चुक है मैं आश्यमाजी ने जैसे का कि जो पिछले नमाइंदे थे उन्होंने क्या किया और हमने क्या किया है अब वक्त चेंज हो चुक है आज कर जो जो लोग हैं वो देखेंगे क्रिस्टिन क्म्यूटि में भी जा गहाँ उपार्टी सियासी पार्टीयों उनके रैयंडमाओ की तरफ आटोमेटिकлично जाएंगी हैड़ा अवी सही ओधि लेकिन मुश्किल यह है कि हमारी काउम में सियासिफिरों ना होने की वजह से Украї graduated कि वज़ा से एक बड़ी गंबीर सी सूर्तहाल सामने आ रही है कि कुछ लोग स्लेक्शन को भी ठीक है रहे हैं, अलेक्शन की भी डिमांड कर रहे हैं, लेकिन कोई अच्छा तरीका का ऐसा नहीं आ रहा सामने कि जिससे जो है वो क्म्यूनिटी के लिए, क्रिस्चन क्म्यून करूंगा कि हम लोग मिल के बैठे हैं, आसिबाजी नहीं का लेकिन मैं इसमें एक लाव जायड करूंगा कि हम लोग नेक नीती से और साफ दिलों के साथ मिल कर बैठे हैं, पहली तो चीज के चले जैसे आसिबाजी ने का जो पुलिटिकली एक्टिव हैं, आप एक तीस कम्यूनिटी की क्वास पे मकसद के बेहतरी के लिए अगर यह मिल जूल कर बैठे हैं, तो यह नेक नीती से और दिल साफ करके बैठे हैं, तो धन जो हम उमीद कर सकते हैं कि में भी कोई अच्छी खुशखबरी जो हमें में जवेज साब अगर आपकोई क्वास्टिन है तो सेमसन अब दो मिन जवेज साब इससे पहले के जवाद में सेमसन भाई से यह कहांगी कि वो टी कह रहें, लेकिन एक उनको बात बताओ कि आज हमारे जो लोग हैं वो सियासी तौपर बहुत एक्टिव हैं, आप यहां पर आकर देखें, आप मुक्तिव जमातों में देखें दूसरी बात ही कि देखें, मैं इससे कोई कार्णिया और इसमें कोई दो राए भी नहीं है, अब भी लड़ सकते हैं, लेकिन बात पिर हुए आजाएगी कि हमें यूनिटी की बहुत जोता है, और बड़ी अच्छी बात की नवाज भाई ने के ने कमियर्टी से बैठने की जोतार हम दिलों से खलिश मिटा कर आएं, जब किसी ऐसे प्रेट्पॉम पर उड़ा करें, बहुत जल्ब मैं इस पर सोच रहें और हम इस पर करेंगे, और नवाज भाई को भी हम डावत देंगे, कि वो वहां से आएं, उस कांफरेंस में मैं बहुत जल्ब मेरे, जो है, व को बलाना चाहती हूं, ताके हम मिल बैट कर आएंगे, एक अजंडे पर हम सोच लें, कि हमारा क्या रोल है, और क्या वेफ फावरड है, पाकिस्तान में हमने अपनी हैसे तो कैसे मनवाना है, तो मेरे खाल में इस लग से 80 लोग कर सकते हैं, मिल बैट कर सकते हैं, दूसरी ब के लोग हैं उन वो भी उनके वोड के मौताज हैं। दूसरा इसमें मैंने और मेरे वालिद साथ जो हैं एक बड़ा अच्छा मेकैनिसम जो है वो बनाया था बड़ी मेहनत के बात कि हमारे अगर जुदा सौरी दोहरे वोड की बात हम करते हैं हमारी हलके की बुन्यादों पर तो उसका क्या सिस्टम होना चाहिए तो कभी वक्त आया तो मैं शेयर करूंगी कि हमने किस तरह से उसका पूरा हमने उसका स्ट्राइजी बनाई थी कि पूरे पाकस्तान में हमारे अबादी फैली हुई है पूरे पाकस्तान में तो किस तरह से हमारे एलेक्शन है वो कंड़ सब में जहां पर पैसलो होते हैं आला स्था पर, वहां पर हमारा इन्क्लूजन गो भी है बहुत ज़रो है, हमारी सियासी नमाइंदगी ए सियासी जो हमारा को राब वर्क्र Houston उसकी एहमियत हमें जो है उसको हकूमत को याद लानी पड़ेगी और जब तक हम वो नहीं कर रहेंगे उसका मेरा निशाल कि हम अपने मकसद में रामियाब हो सकते हैं. कि इनके वी वालेद हैं वो स्यासी बहुत एक्टिव रहें हैं और हमेरे और जो हमदोने मेरे वालेद की रहें थेएजिकर सुनरा हम। तो इसकी बिल्कुल जो है और उसकी जो है उन पे जो जैसे आपने का कि आपके वाइल साब ने उन्हों ने एक मेकनिसन बिल्कुल दिया इसी तरह मैं पता नहीं समझने में ज्यादा नहीं कहूंगा दस-पंदरा जो है जहनी के बार रिटन डॉकुमेंट्स मैं अपुद सब्सक्राइबल वोट पे भी जिन पे उन्हों ने बड़ी दलील ने दी पूरी दुनिया से जो मसालें दी अजाद कश्मीर से यूर्पियन पार्लमेंट से जो दोरे वोट की मसालें हैं तो इट इस नट इंपॉसिबल और अगर हम मिल केस्पे जदो जद करें तो हो सकता ह कि ख़दा एक दिन जो है यह हमें यह जो हमारा टार्डट हम यह भी अचीफ करें और दूसरा देखें वो सेलेक्शन पे भी सेंप्शन भाई ने भी वह बात चड़ी थी फिर बात आजाती है नेक नीटी पे आप से हमारी मैंने हमेश्रा एक चीज़ आपके सामने भी और कि पीछे भी कही है कि यू आर एन एक्सेप्शन कि आप एक एक्सेप्शन है आपने बहुत एवन दो आप किसी मसीः पार्टी से नहीं आप एक राइट विंग की पोलिटिकल पार्टी से आई लेकिन आपने पार्लिमन में हर इशू पे अपनी कम्यूटी के लिए वाज अ अब ही सिट्वेशन अब मैंन देशेब करका कि यू आर एन एक्सेप्शन अभी देखें आइडवर्ट्स कोलेज का जो मसला हुआ तो आप देखें के जो पुशावर से हमारे जनाब हैमनेस हैं बिलीव मी वो एक जनाब साजद इसाग साप के प्रोग्रम में किसी में आए तो उनकी जुरत नहीं थी हो रही कि जनाव अपनी पार्टी के गुवर्नर के खलाफ कुछ कह सकी। ठीक हो, उनकी जुरत नहीं थी हो रही। तो आई थिंक कि अगर जिस दिन हम अपने वोट से, अपने लोगों की वोट से, उनकी ताकत से अपनी यानि के मांजर चक पुंचेंगे, तो हमें जुरत होगी, कि हम ऐसी जो हमारे साथ समझ ले होते हैं, अहीं कि हुआता हुआ हुआएफ और उनमें हम भादरी से इट लिस्त बोर्त तो सकेंगे, मिनना ना मिनना वह बहुत ही बात है लेकिन आट लिस्ट आम बोल तर शखेंगे दर देखे इसमें किसी का कसूर नहीं है कि अगर आप बोलना सके अपने हक के लिए भी ना बोल सके मैं समझती हूँ कि मैंने बहुत अफ़ा ऐसा हुआ कि अपना स्पीफा लिख के पास रखा कि अगर मेरी पार्टी ने जिस दिन चबार भट वल स्पीश की ती तो नासे साब गवा है बिल्कुल एगरी करता हूं पिर बात वहां पी आती है सारी चीजों का जो है के मेरे जूलकर बैठना बहुत जूरी है लेकिन सिर्फ मेरे जूलकर बैठना ही नहीं नेक नीती और साफ दिल के साथ और आसिया बाड़ा अच्छा तो ने कर रहे हूं कि मैं को बिल्कुल हूं तो यकिनन हम भी आपको दावत देंगे बलकि मैं आपसे पूछूगी कि आपके लिए कौन सा टाइम कन्विनियंट और पाकस्तान आने का तो जरूरी है जरूरी नहीं इखिलाफ फिराए देखे यही जमूरियत का हुसन है अगर हम अपने जमूरी रवाइये रखते ह हमें घुमूरी पुसने की ज्युरत पैदा करनी चाहिए जब तक हमें इसी को सुनेंगे नहीं ऑन किस तरह से हमें उससे आंको जज कर सक Ti бывает बहुत जरूरी है कि हमारी स्यासी किया आदत आज तक कभी कटि मिलनी बैढर 있어요 स्यासी सोच रखने वाले स्यासी स्यासी तिकर रखने वाले जो लोग हैं मसीही कम्यूंटी के वाकती हैं। क्योंकि जब तक सियासी सोच और सियासी तिकर जो है वाकती नहीं होगी, मैंने समझती कि पाकिस्तान में हमें हमारे हकूँ कोई भी मजभी के आदत या कोई भी और आप कहले कि इस्टाविश्मेंट या कोई नहीं दिल्वा सकता है या हमें खुदी ही करना पड़े लेकिन मेरा स्वाल अपसी है देखे जैसे आपने कहा है कि आप पार्टिस प्रिस्ट्टिकल पार्टिस कॉंफरेंसिस आप भी जानती हैं मैं किसी का नाम नह पिंडी में भी हो चुकी है, सरगोदा में भी हो चुकी है, फैसलाबाद में भी हो चुकी है, इसलामबाद में भी हो चुकी है, लहूर में भी हो चुकी है, लेकिन आप क्या सोची थी है, आप क्या ऐसा डिफरेंट करेंगी कि जिसे आप समझते हैं कि कोई उसके मसबत जो आपके लाइक मैंड उनको बिला लें. और जो समर्थे कि या शायद हमसे भी फर्ट करें या हमसे बड़े मुख्ली फडाय रखे आप उनको बिलाएं ना. तो फिर मैंनी समर्थे कि मुख्ति किसम की पॉंफ्रेंस हो सकती. आज नौाज साब और मुख्तरमा हासिया साहबा, आज कि गुफ्तकू से ऐसे ही लग रहा है कि बजाए हम नई पार्टियों को फार्म करें या कुछ करें, क्यों ना हम सारी जितनी भी पार्टियां हैं, वो आपस में निगोसियेशन करें, वो कैसे लाए अमल करने की कोशिश करें, और अपनी अप्रोच को ज्यादा बढ़ाते हुए, वो सारी जगा ढूंडें, अलेक्शन कमिशनर से बात करें, क्योंकि अलेक्शन कमिशनर भी एक आहम हिस्सा है, अकूमा से बात करें, कि हमारे लिए सिस्टम इस किसम का लाया जाए, ताकि हमारे हकीकी नमाइंदे वो सामने आए, बूल्ड नमाइंदे आए, जो वाकि हमारे रायाटS के लिए जो है, वो काम करें, बहुत सारे लेक्शन आएबिए जो कूशिश का रहे हैं, वो कहते हैं, कि जो है, वो काम या भी हासल नहीं हो रही, नौध साभ, आप इसको वाइंड अप किस तरीके से कर और यह जो बटे हुए हैं हिस्सों में कोई कुछ कह रहा है कोई कुछ कह रहा है और इस वकत इंतहाई मुश्किल में इंतहाई मुश्किल में इसा है कि हमारी कम्यूनिटी जो है उतको बहुत सारी इस्चुस का सामना है और उसका हाल कोई नहीं है आप क्या तजवीज करेंग कर द्वारि दिक्लिए जिर भूल सी तर दिक्लिए दिटी nostre na जाठी इन चीजव को जहां पे कफ़ साइल करें और पिर लिए ने स्थी है उनका सूलुशन की जोने चिरताना ज्यूरिए हैं लोगो के साहथ लेकिन एंड में सिर्फ ह्या होता रहा है कि और एक नहीं ऑर्गनाइसेशन भिटीते है तो यह चीजरे भाघ मारी तरजीSon नहीं होने सेही हुआ जब हम मिल दुलक बैटेँ हैं तो Надव फिश यही जो जो इसुज हैं, उनको हम डिसक्स करें, और नेक नीटी के साथ अपने एक दूसरे के साथ चल कर और उनका एक जो एक मनासिफ सेलोशन डोगें. Samson भाई, मैं इसमें यह कहना चाहूँगी कि मैं बिल्कुल आपकी और नवास भाई की बात से बिल्कुल मैं इससे जो है, इसमें कोई दोरा हैं नहीं जमाते बनाएं, नहीं बोड़ी बनाए जाएं, मैं सबगती हुए हमारी एक्जिस्टिंग स्यासी जमाते हैं, हमें उन्ह करने के जोता है और आप तके क्टे हैं कि अपकूमिशन से बात करना तो अभी बडा आगे का स्टेप पर अपस में तो मुटिक हो जाएं, सबसे पहले तो दो हम मैं कथे बैठने की मुटिक होने की और मैं सबगती हूँ कि जब हम अभी इस चाह रही हम इसमें इस अर्जिस कोट है या आपके और जो इस तरह से जो रेलिवेंट बॉडिस हैं उनसे हमें यहीं मुतालबार जो अपने हैं वो करने चाहिए और मेरे अपने जहिन में तो यह कि सबसे पहले है कि हमारी जो एक्चुल सियासी नुमाइंदगी है पुलिटिकल पार्टी जो है उने भी चाहिए कि जो उनका worker है, जो उनका स्यासी worka है मेरे खावनोंने सर्मायदारों को छोड़कर उस स्यासी worker को एहमियत देनी चाहिए जो जो सालों से उनके साथ हवार भी है उनको वोट भी देते हैं और उनके लिए जंडे भी लगाता है उनके लिए जलसे जलूसों मेरे लिए तो मैं स्यासी वर्कर की सबसे ज़्य ज्यादा था है दूसरी बात है कि हमारी इस सयासी जमात्यूं कम असकम बहुत ज्यादा नहीं तो हमें वान-पॉइंट एंडा प्र हमें मुत्थिक होना उसमें ये नौक के हम अभी एक कुछ दिन बाद कुछ दस लोग मिलके अलग कॉंफरेंस कर रहे हैं कि ये भी बड़ा रोजान है और जैसे सेंसन भाई ने का कि हम सौरी नवास भाई ने का हमारी कौम के बड़ी एक पसंदीदा जो मैं समझ ले होबी है वो है ओधे ओधे तो सब्सक्राइब करते हैं तो अगर आप जानती है कि वह लोग भी जो सेलेक्शन से भी उन्होंने एंजॉए कि और वह आज एलेक्शन की डिमांड करते हैं तो अगर आप कि आपके ही कौन्फरेंस में एलेक्शन की डिमांड की जाए और मेजॉरिटी इसके हाग में खड़ी हो तो क्या अप फिर एलेक्शन की डिमांड पे उनको सपोर्ट करेंगी या कि यू विल स्टेल क्यूंकि अभी आपकी बात्चों से लगता है कि यू अर इन फेवर अव तको छो साथ दंगे माला हो वह बात नहीं है और मैं मुझे वो निए फीक है लेकिन एक हमने वौफ देख्रा है बहुताह है तरीका का जो हमारे लोगों के लिए सूर्मन और मैं समझती हूँ कि अगर बहुत सारे सहास्चमारते हैं इBrainsEZ लोगेह अब फिसी है कि carry घ। कि ह तो हमने देखें एक देखें एक दफ़ा पहले हमने गल्क प्रूफ कर ली आगए ऊपर डिया उसको हमने क्या फाइदा मिला ओस फ़िए उस वग्री जो सर्मायादार थे सुपर अपर पैसे होते हों ते वहीं पार्लिमेंट में आते थे जिनका अवाम के साथ कोई तालुक नहीं होता था क्या आप सोचते हैं कि अगर आज अलेक्शन हो जाए तो क्या सही माइनों में आएगी आज फिर वही जो सरमायादार है वही पैसा फेंकर अलेक्शन में आ जाएंगी मैं निका कि हमें आगे बढ़ने की जोत है हमें वापस जुद्धागाना पूरी दुन्या में थोड़ी देव के लिए अलेक्शन ही होता कि आपको मजभ की बुन्या पे लग कर दिया जाए मैं समझती हुआ कि यह बहुत बड़ी एक तफ्रीक या मजभी डिस्क्रिमिनेशन होगी कि अलेक्शन में भी हमें अलग कर दिया जाए और हमारा जो बहुत जादा इस वक्त हमारे मौशन में बिगार यह हमारी दूरिया है मिल्स किंसेप्शन है उसकी बहुत बड़ी वज़ा जुदागाना अलेक्शन भी कि इसना बहस होगी तो मैं जरूर आपको इसके साथ प्रूव भी तो होता है कि जो तीस साल पहले जो सिट्वेशन थी उससे सिट्वेशन आज बिल्कुल मुख्तलिफ हो चुकी है उस वक्त जो आपको पता है आज कि जो है मीडिया का दोर है और हो सकता है कि आप ठीक है कि सरमाया पैसा होना लड़ा जाई ही नहीं सकता लेकिन सिट्वेशन जो है वो आज मुख्तलिफ हो चुकी है आज जो है आप आपको पता है कि लोग जो है मीडिया पे एक मीडिया के जरिए ही उनको मैसी पोन जाता है कि कौन क्या काम कर रहा है तो इट उस वक्त वो जो जो लोग इतना हो चुकी है और आज उस तरह सोच कर वोट नहीं थे मैं बिल्कुल एगरी करती नवाजब है आपके इस बात से इस लिए के लोगों ने वो पेले नुमाइंदे भी देख ले थे जॉएंट एलेक्टरट के बात अब लोगों ने दूसरे नुमाइंदे भी देख ली है अब अब शबास भटी आसिया नासर ने जो ट्रेंड सेट कर लिया अब लोगों को मीट करना पड़ेगा अब जो नहीं बोलेगा वो लोगों से रिजेक्ट कर देंगे मैं बिल्कुल एगरी करती हूँ अब आपकी एस एमली आप देख ले लोग जितने बिल्स करें कोई नई च काशिव बात यह वाज़ा तो हम यहां पे हुई कि हमारा जो सियासी पार्टिय का वीजन क्या है फिर उसके बाद हमारा सिस्टम जो नजाम है अलेक्शन का उस पे बात हुई उसमें गो आप शामल नहीं थे लेकिन माजरत के साथ आप अब यह आपके पास टाइम मिला है कि आप क्या देख रहे हो आया हमें वापस युदा अजी बहुत शुक्रिया सेमसर साब शुक्रिया आपके जो टानलिस्ट बैठे हैं उन्होंने मैं इनको सुन नहीं पाया लेकिन चुके आप अबी बता रहे हैं तो मैं समझता हूं कि हमारे हाँ जितनी भी मजभी सियासी जमाते हैं खाव मिनार्टिय क्यूमियोटी से हैं उनके पास खाटरखार विजिन नहीं हैं वो किसी खास मेनिफेस्टों के ताहद काम नहीं करते हैं उनकी अपने जढ़े हैं और वन मैं शो के ताहद काम कर रहे होते हैं और उनकी सिर्फ एक अपनी शनाफ्त और अपनी प्रटक्शन के लिए काम कर रहे होते हैं बतकिस्प मिज़ोरिटी के लोग भी उनके साथ हो ताकि वो फर्दर आगया कि जमूरी प्रोसस का हिस्टा बन सकें लेकिन हमारा प्राम्म यह है कि हम ना जमूरियत को समझते हैं ना जमूरियत की बना द्विकाई को समझते हैं हमारे हाँ हर एक सियासी लीडर जो है वो अपने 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 अजाती एक मकाम के लिए अपने जाती समाज में इसियेट के लिए एलक्शन लग रहा होता है तो जमूरी सिस्टम का हिस्सा धनल राता है लेकि जब तक हम एक स्टser नहीं ले गरते हैं अपनी जमातर इंदर जब तक हम एक स्टॉर्घ जमूरी छियासी जमाती जमाध भी बनाते हैं अपने जम्हाधी जमाती भी बनाते हैं तब लीडर जो है वो वरकर बनके वो एक आम आदनी की C.S.E. काम करेगा, एक आम आदनी की C.S.E. जो जुमूरी प्रसस का हिस्सा बनेगा, जुमूरी शाहर होगा उसको, तो फिर वह यकिन है, सियासी जमाते भी स्टॉंग होती है, लेकिन इसके ब्याक्टरा ये भी है, कि हमारे हाँ, सियासी जमाते लोग जो बनाते हैं, उनके पास एक विजय नहीं होता है, दूसरों के प काम कर सकते हैं, जो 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 विजिंटेशन के साथ काम क्या बर विजियन की साथ क्काम किया, और उसे पूरे मुलक के पिर अपनी जमात को जैसे भी है, जिस लावल पर उनी है, बहुत बड़े लावल पर नहीं था, लेकिन छोटे लावल पर उनने अपना बनवाया है, अपने काम करूम बनवाया था, और वो जमूरी हिस्स, पॉससर का हिस्सा बने है, हमें आज ये हमारे लिए फिक्रिया है, कि हम एक सियासी जमाद ऐसी बनाए यह से मरशूर के साथ मॉलब के अंगर आएं, जो सेक्लर बनादों पर हो, जो क्वैलिटी की बनाद पर हो, जो मजब की बनाद पर नहों, मजब की बनाद पर लोगों ने देख लिया हुआ है, हाई ताक देखे लागे जमासलामी के कितने लोगों को आप खूमत में लेके आप जो बात कर रहे हैं, बड़ी एहम बात है, कि हमारी जो सियासी मजबी जमात्य बनने चाहती हैं, उनको अपने अंदर एक फिकर पहला करने के जूरत है, एक इस तरह की ऐसे मंशूर के साथ काम करने के जूरत है, जा पे मज़ोर्टी के लोगों को साथ ने के चला जाएं, बहुत सारे मज़ोर्टी के हम ख्याल दोस्त ऐसे हैं, जो हमारे हैं हिसा बनना चाहते हैं, जो हमारे साथ शामल हो सकते हैं, जब आप एक सियासी मचोर और मौतबर सोच के साथ सियासी अमल का हिसा बनेंगे, तो जो मज़ोर्टी के बेतरी सियासत बना है, वो भी आपका हि कुछ बन्हें तक तर रहा हैं आज के दार कर बहुत तकनलोजी है उस एसाफ आप सोच नहीं के जो जो आपने बाती है लेकिना हम अभी प्राइम्ट साफ को मोका देते हैं हो हमारे निधा निगा है उन्होंने सारी कुफ्त्र को सुनी है इस बात की मैं यह जरूर कहूंगा क काशिव साहब के लिए यह जो सिस्टम चल रहा है जो इन्होंने अक्रैप्टेशन लगाई है वो डिफिकल्ट है लेकिन इनका जो आप मुतरमासिया साहबा के पास जरूर है हम नाइम साहब की तरफ चलते हैं जी शुक्रिया जवेद साहब और संसन भाई सर्ग बास यह है कि आपका यह चैनल नियू कासलिशन नेटवर्क जो है यह बहुत अच्छा प्लैटफॉर्म लेकर आया जिस पर बैठ के कम अभी हो क्या कहते है ना हनूस दिली दूरस अभी हम इबताई मराहल में हैं और यू भी मैं समझता हूँ के सतर साल जो होते हैं यह किसी कौम के लिए को बहुत बड़ी लिमिट या मुदद नहीं होती उससे पहले हमारे पास कोई ऐसी तरभियत नहीं थी कोई ऐसी मुद्धाम कौम नहीं थे सर्फ हम देखते हैं कि क्याम पाकिस्टान से पहले स्पी सिंगा साथ थे उनकी एक जमात ती इंडियन नैशनल क्रिस्टन इस नाम की तो उन्होंने पार्टिसमेट किया काईदयाजम के साथ मिलके पाकिस्टान को बनाने में क्रिस्टन कम्यूनिटी की तरफ से अपना रोल जो है वो प्ले किया उसके बाद पाकिस्टान जब बन जाता है तो यही लोग जो पाकिस्तान में आते हैं तो आइस्ता आ कि जगा अदिल पर दाशताई पर पाकिसान चोड देते हैं्iego मिशिस सिंगा भी दीलबर मैं पूरी मसीह कौम का दर्द महसूस करते हुए, तो मैं वो एक जनरल बात करता हूं, ये किसी खास आदमी के लिए नहीं है, तो इसी तरह जनाब हम देखते हैं, 1972 में, मसीही लीग और अजाद मसीही लीग इन्यों ने और मुतहर्रक किया कौम को जब स्कूल नेशनलाइज हो रहे थे, और बहुत बड़ी एक तहरीक चली, जिसके नतीजे में हमारे दो मसीही नौजवान शहीद हुए, नवाज मसीह, जेम्स जी, और उसी तहरीक के नतीज में, एक और नौजवान प्रोफेसर सलामत अख्तर यूवर का सामने आए, उन पे भी हमें फखर है हमारी कम्यूनिटी को, बातें तो सैंसें भाई, बहुत सी हैं, ठीक है, हमारी जमाते भी बहुत हैं, आसिया साहिबा की बात सुनी है, मैंने नवाज साभ को सुनी, अभी तक जो मर्ज है, उसकी तश्खीस नहीं कर सके, कि हमें प्रॉब्लम क्या है, या हमारा मसला क्या है, कहां कैसे हाल होगा, कहां से होगा, इसकी छोटी सी मिसाल है, ये पंजाबी में, बुर्दू में बताता हूं कि वो एक कुटा कुए में गिर जाता है, तो गौओं क नहीं है, तो किसी स्याने ने का, भाई कुटा निकालोगे तो पानी पाक होगा, तो हमारी सियासत का कुटा जो एक वो खुवे में ही आए, और हम सब पानी निकाल रहे हैं, मैं माजजत के साथ, मैं सब की बहुत इस्द करता हूं, बड़ा इतराम करता हूं, खास तौर पे अपनी बहन आसिया साहबा, इनकी जदो जदो, इनोंने अभी पता है कि इनों ने शाइद 12 बेल पेश्की जिनमें से आठ जो क्रिस्टिन कम्यूनिय निकले, उने बहुत क्या है, शबास बटी साहब ने बहुत क्या है, हमारे और भी कही हैं, मैंने एम पीज आये थे, मैं छो पाग करता हूं, कि अब जमाना बहुत आगे निकल चुका है, हम कब तक अपने आपको तोफैली बिनाते रहेंगे, हम कब तक सियासी पार्टियों के, में स्यासी पार्टियों के मरूने मिन्नत रहेंगे, ये एक दौर लाग जाती है, जिनाब सब अच्छा बनने की, कि मु तो और नमाइंदा भी असंबलियों में आना चाहिए, लेकिन हमें अपने नमाइंदे भी चुनने चाहिए, उसकी वज़ा ये है, कि जब कोई मुसीबत आती है, जब कोई प्रॉबलम आती है, गुजश्टा दिनों एक प्रोग्राम में एक भाई कह रहे थे, कि हम अपने समझते हैं, मसाहिल को समझते हैं, भाई मसाहिल को समझते हैं, तो हमारे काम क्यों नहीं होते हैं, एक बच्ची का रेप होता है, एक बच्ची अगवा होती है, हमारी असंबलियों क्या करती है, हमारी मेंस्ट्रिंग पार्टियों क्या करती है, हमारे थाने क्या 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 क् तो हमें तो हमें अभी एक बात हुई थी कि शायद नुवाज भाई ने की थी कि हमें एक नहीं होने दिया जा रहा है बिल्कुल यह इनकी हिक्मत हम लिए है कि यह आपस में लड़ते रहें एक दूसरे के साथ ही यह मुकाबले करते रहें और यह आगे ना सकें मैं आखरी बा आज तक कभी इसके बारे में किसी ने ना सोचा है ना किसी ने समझा है ये मैं बताता हूँ कि हमें जुदागाना अलेक्शन क्यों नहीं दिया जाता ये क्या मसला है एक दोरे वोट की बात बताता हूँ मौतरमा बेन जीर वोटो के दौर में उनकी कभीना ने दोरे वोट का बिल मनजूर किया था और उसमें अहमन नासर चठा जो उनके साथ शामल थे प्रीबल पार्टी के साथ हकूमत में पंजाब हकूमत में तो उन्हुने मुखालवत की थे और उन्हों थे कहा कि ये कैसे हो सकता है कि इसाइयों के दो वोटो और मुसलमान का एक वोटो दूसरी बात मैं आप को बताता हूँ कि इसमें जनाव ये हमारी तमाई सिवाहनों राटनुमाओ को समझना चाहिए हमें जुद्रा गाना अलेक्शन क्यों नहीं दिया जाता? उसकी वज़ा सिर्फ यह है एक कम्यूनिटी जो पाकिस्तान में काद्यानी कम्यूनिटी, एमदी कम्यूनिटी उनकी वज़ा से साथ हमें भी रगड़ा लाग रहा है इस बारे में भी सोचा जाए क्योंकि जब 85 में लाहोर से कादयानी है मने मुन्तखिब हो के आए तो उनकी जमाद एमधिया ने रववा से हाई कोर्ट में रिट दाइर की और जिसमें मने भी पेश होते रहे और जो एमधिया जमाद है उन्होंने का कि जी हमारा तो बाई काटा इस सेलेक्शन का क्योंकि हम अपने आपको मिनारिटी नहीं समझते इसलिए ये जो बंदा जीता है मैने की सीट ये ये चूब के कादयानी नहीं है तो ये नमाइदा नहीं बान सकता लेकिन हाई कोर्ट ने फैसला ये दिया कि नहीं जो बंदा अपने मुझ से अपना मजभ बताता है वो मजभ उसका व अपने अपनी जमातों को कहना चाहिए कि आप जानो और काद आनि जाने हमें उसमें मत रगड़ो जो हमारे हकुग है वो हमें दो और हमें उनके साथ नत्थी करके तो हमें इस किसम के हमारे साथ काम जो होना किया जै, शुक्रिया जै मतरमा आसिया नासर आपने काश्यव की बाहत सुनी थी, कि महले में उनको ट्रेनिंग नहीं होती, हर कोई इस तरीके से जो जमाद बनाता है, तो इस बारे में आप थोड़ी वजाहत करें, कि मैं समझता हूँ कि पार्टियां उस दिन अलबर्ट डेवर्ड कह रहे थे, कि पार्टी ज्यादा होने से काम ही ज्यादा होता है, लेकि मैं इतफाक नहीं करता, जितनी ज्यादा पार्टीयां होंगी, और बढ़ जाएंगी, वो चोटे महलों तक मदूद हो जाएंगी, शेहरों तक वो आगे नहीं बढ़ती है, तो आप क्या कह रहे हैं, उसको आप काशफ नुआ की सारी बात को जो है वो सामने रखेंगे हैं। मैं साइम साब इसमें यही कहाना चाहूंगी, पहले तो मैं नहीं साब के शुकर कुछारू कि उन्हें बड़ा अच्छा जो है मुफसल पेश किया है, और यकिनन, क्योंकि अब वक्त बहुत हो रहे हैं, मैं चाहूंगी कि आपका जो डिरेक्ट सवाल उसका दून किसी वक् मैं चीज से एगरी हूँ कि जितनी ज्यादा जमाते होंगी, हम उतने ही तो फिरकों हम बढ़ते चले जाएंगे, और पहले ही मुझे किसी एक मेरी जो मुसलिम एमने थी, उन्होंने बड़ा ताना दियो, उन्होंने का कि आपकी तो अपकी कराची में हलका है, इसा नगरी, उसने का तुम लोग तो एक यूसी नहीं जीत सकते हो, तुम क्या बात करते हो, बात उसकी बड़ी वजनदार हो सचती है, तो अगर हर गली में एक सियासी जमात जहर बनने लग जाएगी, तो आप बताएं हम किस तरह से आगे बढ़ेंगे, मैं समझती हूँ कि अब जो एक रह कर ही अपने आपको मनवाया जाए और अपने जो लोगों के हकूँ की बात उनके मूझ से लवाई जाए, यह मेरा विजन और यही मेरा मिशन है, लेकिन जो मसी सियासी जमाते जो हैं, मैं उनको मैं डिसकरिज नहीं करती कि वो सियासी जमाता बनाई, यह जमूरी हग है, और मैं समझती हूँ कि जिनकी तवील जदोजहत हैं और जो इस मरहले से गुजरे हैं, एक वरकर की हैसे से काम करते हुए, उन्होंने अपनी सियासी जमाते को तश्कील दिया है, हमें जरूर उनको स्ट्रेंथन करना चाहिए, और हमें उनमें शामिल बजाएस कि हर बंदा अपनी सियासी जमाते भी और उनको इस खाक Byet happy, पहलेा टा कि सियासी हूए, और उनके जाने के बाद धुर्साने हाल नहों खटम होने, और मैंने पहले भी जाता कि सियासी जमाते जोर नजरिये के गिया डूरी चुंगी चाहिए, किसी फर्द सब्स Pacific न यदिम तो यकिनत, और यही जो हमारी बड़ी मेंस्ट्म जो चार-फ़ट सियासि जमाते हैं, भी इस वक जो मुझे मेंस्ट्म में 23 सियासी जमाते नजराती ही, वह एक तरभीत गाहा दर्सगा के ताओर पर काम कर सकती है, उस सियासी वरकर की तरभीय के लिए, जो गली महलों में हमारे नौजवात, जो थोड़ा बहुत सियासिय शाहूर रखते हैं, जो स्यासिय की फिर में आना चाहते हैं। तो मेरी एक हीवी पील है कि जो हमारी सियासिय जमादें, उनको भी ज़रा अपना दिल को उशादा करना पड़ेगा। उनको भी अपने बाजू पूरे खोल कर लोगों को वेलकम करना पड़ेगा अगर वो काम्याब होना चाहते हैं, अगर वो उस जो सियासी नजाम को शमुलियती नजाम बनाना चाहते हैं तो उन्हें लोगों को फिर जो है करना पड़ेगा और फिर शक्सियात से बाहर निकल कर नजलियात की बुनियाद का सियाकिव नुएसाब यह जो एक सियासत का प्रासस है यह लीडर्शिप का जरूरी है कि वो मुटलिफ अलूम से वाक्वित भी उसको हासल होने चाहिए जैसे माशियात है सेकोलोजी है सिस्ट्री है हम जब आप देखते हैं कि यह गली महलों में ल जानने के नहीं यह हमारी जयाती है कि हार कोई लीडर बनना तो चाहता है लेकिन उसके मियार पर पूरा उतरना नहीं चाहता है सबसे पहले एडुकेशन इट्स वेरी इंपोर्टन आइ तिंग किसी भी वर्कर वर्कर की आदिया कहने है लीडर सिप्टर के एडुकेशन जो है एडुकेटिड होना बड़ा जरूरी बात है और दूसरी आपने का कि इनको इन चीजों का जैसे माशियात का और समाजी पर एक्जेमपल कुछ औरते आती हैं सिर्फ ओर्तों के एक हाउग के लिए कुछ मैनॉरिटी साथी यह तो एड्लीस मैं यह नहीं कौंगा कि आपको माशियात की जलूरत है दैन यह जरूरत है कि आप अपनी हिस्टरी को पढ़ें के मैनॉरिटीस की हिस्पिर का रही है पा लेकिन इससे ज़्यादा जैसे अगर उसको मार्शियात पर भी अबूर हासिल है और दूसरे पी एक्स्ट्रो उसको नो देजा है तो यह तो फिर वो सोने पर सो आगे अजी बात होगी लेकिन एजुकेटिटिड होना किसी भी वरकर और रीडर के लिए इस परी को एक मारी को मैंतितिया ओ अधियर ऐस खोर फॉरrं अधियर्स ऑॉर्फेर्षळो हो उनका इल्म होना बहुत लाजमिय है चाहे हो उनका शारी माइनौर्टी वहकर घुएं गोवन राइक्टिविस्त तो हुमन राइक्ट । मेरिख इसको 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 अरु उसको इसको ड कि आपकी बात से मैं अगरी करता हूं मैंने जैसे एंड में का कि वह बाकी यह चीज आपको पता हो तो यह सोने पर सुहागे जैसी बात है और इसका होना अप्पोर्स इसके उनको ज्यादा जो है अच्छा मैं सर अभी बात हुई थी जुदागाना अलेक्शन की थोड़ा सा अपने पॉइंट से हटने हैं तो जुदागाना अलेक्शन सर यह इस तरह होता था कि पूरा पाकिस्तान नेखलका यह कि इसमें हमारे बहुत से मने जाहे करनल अरवर्ट थे नासर नमूद कोकर इ अपना नवास भाई की बात को आगे बढ़ाते हुए कहूंगा कि तमाम लोगों को अपने अपने जहां पे हम बैठे हुए हैं बहुत उंची जगह पे वहां से एक एक स्टप नीचे आके सोचना चाहिए अगर हम MNA हैं हम MPA हैं हम कौंसलर हैं या मेर हैं या जो कुछ भी ह यूसी चेर्मैन है तो सहब हम थाने थाना भी नहीं हमारी सुनता हमारी बच्चियों को रेप किया जाता है हमारे बच्चे जो हैं वो नशे में घरक हो चुके हैं हमारी कौम को बरबाद किया जा रहा है हमें चूडा भंगी यह सब क्या क्या हमारे नमाइंदे यह सब बात यहां डबल वोट पे आती है, जुदागारना अलेक्शन की बात करूँगा, कि जिनाब पूरा मुलक एक हलका होता है, हमारे MNAs का, भैई, पूरा सुबह क्यों नहीं हो सकता, आप बलोचस्तान में एक सीट रखें, आप सरहाद को दो सीटें दें, पंजाब को तीन सीटे दें MNA की, और जिनाब सिंद को भी दो सीटें दें MNA की, इसी तरह आप अप तक्सीम करें MPS को भी तक्सीम करें, तो क्यों नहीं, लेकिन जब तक यह हम आवाज नहीं उठाएंगे, एक होके, एक कोउम होके, तो उस वकत तक ये मसाइल हल नहीं होंगे हमें दोरे वोट की हमें नामजद्गी भी चाहिए हमें अपने नमाइंदे भी चाहिए और इसके लिए हमारा सिर्फ एक नुकाती एजंडा होना चाहिए अपने अपनी पार्टी सब रखें सब कोई जरूरत नहीं छोड़ने की लेकिन इस एक नुकाती एजंडे पे हमें सब कोई कठा होना चाहिए ताके हम अपना अलेक्शन का हख जोगा वो ले सकें शुक्रिया जी अज़ा जी मैं इसमें तोड़ा एड करूँगा जी नहीं साब ने बड़ी डिटेल से बात की है मैं समझता हूं कि रियासत कभी भी आपको दोरा वोट नहीं देगी चुक्कि हम पभूई और पाकिस्तानी हम पाकिस्तानी बॉन है और हमें वो दोरे वोट कह नहीं मिल सकता उसकी क्रीजन है मैं इस पर इस पर इस बात करता है और रियासत कभी भी आपको देगी मैं समझता हूं कि दोरा वोट लेने के बाद हम एक दूसरे दरज़े के शेरी समझते हैं अपने आपको इस लॉजिक के साथ मैं बल्कुल इतफाक नहीं करता हूं दूसरा जो बात की है जी कि सेपरेट एलेक्शन मैं समझता हूँ कि हमने एक बहुत अच्छा experience की है सेपरेट एलेक्शन का जिसमें आप खुद ही बता रहे थे नहीं साथ पूरा पाकिस्तान का हलका था आप एक मजबी सियासी जमाते हैं उनके अंदर भी नफरत पाई जाती है इस तरह की डिस्किमिनेशन है जो समझते हैं कि जो मजबी सियासी जमात बनाते हैं आपकी मॉज़रिटी की सयासी जमाते आपको टिगर नहीं देती इस नहीं देती कि patl의 को कहते हैं कि मॉज़रिटी के बंदे पास पैसे नहीं है जब काब तक अप फिनांशल ए बिस्ट टॉंग नहीं होते हैं और वो ऐसे जो फिनाशली कमजोर है उनको सपोर्ट करें उनको मेल स्टीम में लेके हैं यह जबुरियत का बास हो नहीं है कि हम मजब के नाम पर स्यासी जमाद बनाएं इस वात की तो बिनको डफिक करता हूँ जैसे आसी अनासा ने बात की है बात जी ने कि हमें मेज के साथ बैटरी के लिए काम करने की जूरत है जासी जमादों को बोटिवेट करने की जूरत है कि हमें हमारे जो मुडरिटी के वहलके हैं 42 पाकिस्तार अंकंदर कम सब कर दो बन सकते हैं आप टिकट भी तो आप तीन को दस परसंट कोटा दिया था तो मैंने इस पे बहुत जादा आवाज उठाई थी और विमन कौकस से भी अपनी जमाद में भी कि पांच परसंट कोटा जो है अकलियत के रखने कि हर जो मेंस्ट्री पार्टी है वो कम सकम पांच परसंट जो है वो अकलियतों को जो है जो है जरनल निशिस्तों पर टेकट दे इसके लिए अलड़ कितनी बलंडर जियतती है बनआटी के लोगों के साहत हम पूरे पुरे पुद् única कर देया मिलने के लिए बुचारे 15 20 था नग मुल्फ puntos कर थे वोटों की तिदाब के मताबक अलके बने पूरा पंजब सूबह जो हलका बहुत बढ़ा है उज हो सकते हैं मुम्किन हैं लोजिकल्य थीक नहीं है तो मैं समय काओ कि हमें अपने इन चीज़ों को सियासी अमल को बेतर बनाने के लिए वसीयों को सियासी अमल का इससा बनाने के लिए हमें कुछ ने स्टैटिजी नहीं साथ आगे आने बढ़ने की जूरत है ताकि हम बितर काम कर से अभी ऐसा है कि टाइम बहुत ज्यादा हो चुक है टॉपिक में से टॉपिक बहुत सारे निकले हैं बहुत सारे जो है गुफ्तकू ये एक लंबी डिबेट है कि हमें क्या करना चाहिए क्योंकि काशिव साथ जो ह वो हमारे साथ देर से इन्होंने जाइन किया इसलिए आप बहुत सारी गुफ्त को यह नहीं सुन सके और माधरत भी करता हूं टाइम ज्यादा होने के वज़ा से एक बात कुछ हुई कि जो है विजन पुदारा यह जो पार्टियं जो है वो बना लेते हैं उनके पास विजन होता इसके सजा सारी कौम को मिलती है इसलिए बेतर यह है कि वो अपनी नहीं पार्टियां बनाने की बजाए उसी को लोगों को तसलीम करें और लीडर्शिप को स्पेशल तसलीम करें नहीं पार्टियं को ना तश्कील दें दूसरी बात यह है कि यह सिस्ट्रम की बात करते कैसे हैं यह लंबी बहुत लंबी बैस है आहम जहां रहते हैं डेनमार्क में रहते हैं या इंगलेंड में रहते हैं वहां पर सिस्टम ऐसा है वहां पर तासब नहीं होता वहां पर मखलूत इंतखा बात है वो पार्टी को वोट देते हैं वो मजभ के या कम्यूनिटी को तो इसी के साथ जो है मैं आप सबसे अजाजद लेता हूं और जो यह भी अमीद करता हूं कि हमारे एंदा प्रोग्राम में मजीद बात बात्चीत हो सकेगी तो इसी के साथ आप साथ शुक्रिया भी और आप से अजाज़े चाहते हैं